नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC india, मैं amit bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे eel fish farming के बारे में। eel fish farming के बारे में इसलिए बात करेंगे क्योंकि ये दुनिया की सबसे महंगी मछलियों में से है, जिसकी डिमांड विदेशों में बहुत है। जापान हो, ताइवान हो, चाइना हो, वियतनाम हो, इन देशों में बहुत है। और हम खासतौर पे बात करेंगे Japanese Eel के बारे में। इसकी बात इसलिए भी करेंगे दोस्तों, और इसलिए जरूरी भी है क्योंकि ये किसानों के लिए, हिंदुस्तान के किसानों के लिए बहुत फायदा का सौदा हो सकता है। वैसे तो 2018 जनवरी के महीने में eel fish के रेट इतने बढ़ गए थे कि अगर आपको 1 किलो बेबी eel fish चाहिए तो आपको उसके लिए $35,000 चुकाने होते थे, यूएस डॉलर, मतलब कि आपको लगभग 24,85,000 रुपए चुकाने होते थे 1 किलो बेबी eel fish के लिए। अब रही बात कि eel fish की फार्मिंग कैसे होती है, सबसे पहले इसी बारे में बात करेंगे, उसके बाद आपको बताऊंगा कि हिंदुस्तान में हो सकती है या नहीं। तो दोस्तों, eel fish की फार्मिंग बड़ी आसान है। आसान ऐसे है कि इसके जो अंडे होते हैं या इसका जो लार्वा होता है अंडों का, या छोटे बच्चे होते हैं, वो खारे पानी में होते हैं। और उसके बाद जैसे ही इस शेप में बच्चा आ जाता है, क्रिस्टल क्लियर एकदम साफ सा शेप हो जाता है, ट्रांसपेरेंट टाइप होता है, इस टाइम इसको आप साफ पानी में छोड़ दीजिए। इसका जीवन बड़ा अद्भुत है। ये पैदा होता है तो भी खारे पानी में और दोबारा रिप्रोड्यूस करता है तो भी खारे पानी में, लेकिन पूरी की पूरी जिंदगी गुजारता है साफ पानी में। तो इसको जीने के लिए साफ पानी चाहिए। आपको इसके लिए ज्यादा जगह भी नहीं चाहिए कि 1 एकड़, 2 एकड़, 4 एकड़, नहीं। आपको छोटे छोटे पौंड बनाने हैं। चाहे आप प्लास्टिक के बॉक्स वाले पौंड बना लीजिए तो भी Eel जो है उसमें सक्सेसफुल है। इसको साफ पानी में रहना है। 25 डिग्री यानी रूम टेम्परेचर पर इसका काम चल जाता है। ज़्यादा टेम्परेचर ना हो, अगर कम होगा तो भी बड़ा फायदे का सौदा है। अगर इंडिया के अंदर ये होने लग जाए तो इंडिया के किसानों के लिए बेस्ट फार्मिंग रहेगा, क्योंकि इसका डिमांड तो अभी भी पूरी दुनिया में है, लेकिन इसका प्रोडक्शन बहुत कम है। अब रही बात कि इंडिया के लोगों के लिए फायदे का कैसे सौदा रहेगा, तो गर्मी के महीने में भारत में झींगा मछली बहुत होती है और वो भी अच्छा कमाई का सौदा है, बहुत लोग करते हैं। मैं उस फार्म पे भी गया था, उसकी वीडियो आपको I card में मिल जाएगी, इसी वीडियो के अंत में मिल जाएगी। झींगा फार्म मैंने पूरा कवर किया था। उनके मालिक से अगर बात करनी हो तो उसका नंबर भी आपको वीडियो के अंदर मिल जाएगा, उनसे भी आप बात कर सकते हैं। तो गर्मी के अंदर झींगा का खेती कीजिए और सर्दी आए तो Eel की खेती कीजिए। अब Eel को आपको खिलाना क्या होता है, तो Eel को खिलाना यह होता है दोस्तों कि इसका भोजन क्या रहता है। इसका भोजन ये रहता है कि एक तो सोयाबीन, दूसरा गेहूं, और इसको सबको फिश ऑयल के अंदर मिलाकर और वो जिस तरह आटा गूंदते हैं वैसे गूंद कर और इनको खिला दो।
और ये 6 महीने से 12 महीने के अंदर अंदर बड़ी हो जाती है, एडल्ट हो जाती हैं कि आप अच्छे खासे कीमत पर इसको बेच सकते हैं। अगर हम एक डिश की बात करें कि जापान के अंदर इससे बनने वाली एक डिश की बात, यानी जैसे अपने यहाँ पे मच्छी पकौड़े बनते हैं, वैसे उनके यहाँ भी डिश होती है। तो अगर ये जो आपको डिश दिखाई दे रही है, इतनी सी डिश की कीमत है $91 और यूएस के $91 अगर आप देखेंगे तो 6461 रुपये हो जाते हैं, तो उसके रेट के हिसाब से बिकती है। अगर ये हिंदुस्तान में इसकी खेती होनी शुरू हो जाए तो किसानों को बड़ा बेनिफिट होगा। अब इसके रिगार्डिंग कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। झींगा मछली के बारे में जानना हो तो अब आपको जो वीडियो एंड स्क्रीन में दिखाई देने वाली है उसके अंदर देख सकते हैं। अगर आपको गिर गाय के बारे में पता करना हो तो भी वीडियो आपको दिखाई देगी, उसके बारे में देख सकते हैं, हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और eel फिश की खेती के बारे में दोस्तों आपको बता दें कि अभी इसकी खेती इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि भारत सरकार इसकी अनुमति देगी नहीं देगी, जापान से बीज ला पाएंगे नहीं ला पाएंगे, वो सब दिक्कतें हैं। इसलिए इसके बारे में नहीं कह सकते कि इसकी फार्मिंग इंडिया में हो सकती है या नहीं हो सकती, क्योंकि बाहर के बीज, बाहर की प्रजातियां देश में लाने के लिए कई प्रकार की अनुमतियां चाहिए और उसकी अभी अनुमति के कोई आसार नहीं दिखाई दिए। लेकिन हाँ, जैसे अब नए बिल आए हैं फार्मिंग के अंदर, जब वो लागू होंगे और बाहर की कंपनियां जब आएंगी या हिंदुस्तान की कुछ कंपनियां खड़ी होंगी तो कंपनीज के मार्फत हो सकता है eel फिश भी जो है वो इंडिया के अंदर होने लग जाए। अगर eel फिश की खेती भारत में होने लगेगी, नए बिल अभी लागू हो जाते हैं, अभी तो किसान आंदोलन चल रहा है, अगर लागू हो जाते हैं तो उसके बाद पता चलेगा कि अगर कंपनीज eel फिश की खेती भारत में करवाना शुरू कर देगी तो बहुत बड़े स्तर पर इसकी कमाई हो सकती है। और Japanese eel फिश सबसे महंगी है, उसकी कमाई बहुत अच्छी हो सकती है, प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा है इसका, थोड़े से एरिया में हो जाती है, ज़्यादा खर्चा नहीं है और बहुत अच्छे से एक्सपोर्ट होता है, इसका डिमांड बहुत ज़्यादा है। खैर दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और देखते रहिए ABC India, क्योंकि हम आपको आपसे जुड़ी हुई बातें, आपके लिए नए बिजनेस की बातें और नए कारोबार की बातें, हमारे किसान भाइयों के लिए नए बिजनेस की बातें बताते रहते हैं, आने वाले भविष्य की बातें बताते रहते हैं। किसने सोचा था कभी हिंदुस्तान दुनिया का दूसरा बड़ा देश होगा जो झींगा मछली का उत्पादन करेगा, लेकिन आज हिंदुस्तान कर रहा है और भविष्य में हम पहले स्थान पर भी पहुंचेंगे। देखते रहिए ABC India, आपकी आवाज़ आपका विश्वास।